अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में इस टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे कि बहुत सारे मेडिकल के स्टूडेंट्स ये इंक्वायर करते हैं कि अगर उनका किसी वजह से MBBS के प्रोग्राम में एडमिशन नहीं होता, यानी अगर सरकारी मेडिकल कॉलेज का मेरिट नहीं बनता या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की अफोर्डेबिलिटी नहीं है, तो क्या कोई ऐसा प्रोग्राम अवेलेबल है पाकिस्तान में जो कि MBBS का परफेक्ट अल्टरनेटिव हो, यानी MBBS के जितना ही उसमें डिफिकल्टी लेवल हो, MBBS के जितना ही वो इक्वली चैलेंज और इक्वली रिवॉर्डिंग प्रोग्राम हो। तो ऐसे केस में मेडिकल की लाइन में तो ज़ाहिर है जो top of the list program है वो MBBS ही है, लेकिन अगर आप मेडिकल की लाइन से थोड़ा बाहर निकलें तो अकाउंटेंसी की फील्ड में CA का एक ऐसा डिग्री प्रोग्राम अवेलेबल है जो कि MBBS का एक बड़ा परफेक्ट अल्टरनेटिव कहलाता है। यानी ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका MBBS में एडमिशन नहीं होता लेकिन वो मेहनती हैं और वो आ, कुछ बड़ा काम करना चाह रहे होते हैं और वो चाह रहे होते हैं कि कोई ऐसी डिग्री हो जिसमें MBBS की जितनी ही उनको मेहनत करनी पड़े और डिग्री कंप्लीट करने के बाद उनके लिए जो है वो उतनी ही रिवॉर्डिंग आगे चलकर करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी हों। तो CA आपके लिए एक बेहतरीन डिग्री प्रोग्राम रहेगा। अब आज की वीडियो में मैं थोड़ा कंपैरिजन कर दूंगा ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि किस तरह CA का प्रोग्राम जो है ये MBBS के बराबर है, बल्कि बाज़ मामलात में ये MBBS से भी ज़्यादा और अच्छा जो है वो प्रोग्राम साबित होता है। अब इस सिलसिले में कुछ पॉइंट्स को लेकर हम इसमें कंपैरिजन कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर MBBS और CA की duration को देखें तो MBBS का डिग्री प्रोग्राम तो ऑब्वियसली फाइव इयर्स का है और जैसे ही आप फाइव इयर्स की डिग्री कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद वन ईयर की हाउस जॉब है, यानी आपका तकरीबन छः साल का ये टाइम टोटल लग जाता है। लेकिन जो CA का प्रोग्राम है इसकी कोई पर्टिकुलर duration नहीं है, यानी ये स्टूडेंट के अपने ऊपर डिपेंड कर रहा होता है कि चाहे तो वो इसको पाँच सालों में कर ले, साढ़े पाँच साल लगा ले, छः साल लगा ले या छः साल से भी ज़्यादा। उसकी वजह यह होती है कि CA के अंदर जितने भी ये मॉड्यूल्स होते हैं, इनके अंदर जो सब्जेक्ट्स होते हैं, तो ये स्टूडेंट ने खुद से सिलेक्ट करने होते हैं, खुद से उठाने होते हैं। यानी आप ये समझते हैं कि अगली बार जो CA के एग्जाम्स होने हैं तो उसमें आप दो सब्जेक्ट्स तैयार करके उसके पेपर दे सकते हो या तीन के दे सकते हो या इससे ज़्यादा के। तो ये स्टूडेंट की अपनी चॉइस होती है कि उसने अगले एग्जाम्स में कितने सब्जेक्ट्स के पेपर्स देने हैं। तो अगर तो आप मेहनती हैं, आप जल्दी जो है वो सब्जेक्ट्स तैयार कर लेते हैं और स्पीडीली अपने तमाम सब्जेक्ट्स क्वालिफाई करते जाते हैं, तो ऐसे केस में आपका CA जो है ये जल्दी कंप्लीट हो सकता है। और फिर इसके अलावा आपकी तकरीबन साढ़े तीन साल की आर्टिकलशिप भी होती है और ये सारा मिलाकर ही आपका जो टोटल duration है ये तकरीबन पाँच से छः साल बनती है CA की। लेकिन CA जब आपने कंप्लीट कर लिया, उसकी आर्टिकलशिप कंप्लीट हो गई, it means कि आपकी डिग्री कंप्लीट है। लेकिन MBBS का ये है कि आप MBBS अगर कर लेते हैं, उसके बाद हाउस जॉब कर लेते हैं, तो समटाइम्स ये इनफ नहीं होता और आपको फर्दर स्पेशलाइजेशन वगैरह की तरफ भी मूव करना पड़ता है और वो फिर इटसेल्फ जो है वो चार चार साल के प्रोग्राम्स हैं। तो अब आप इस टोटल duration का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि MBBS के केस में आपकी duration जो है वो समटाइम्स बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन CA का प्रोग्राम जो है वो अगर आप जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं तो रफली ऑन एन एवरेज पाँच से छः साल में आपकी सीए की डिग्री कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद दूसरा जो पॉइंट है वो ये कि MBBS के प्रोग्राम में एडमिशन के लिए तो ऑब्वियसली आपका एक तो entr टेस्ट होता है, वो entr टेस्ट आपको क्वालिफाई करना पड़ता है। दूसरा ये कि आपको मेरिट के ऊपर पूरा उतरना पड़ता है, यानी सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में अगर आपने एडमिशन लेना है तो उसका मेरिट तो ऑब्वियसली ज़्यादा होता है। जैसे अभी पंजाब की अगर मेरिट लिस्ट जो पहली लगी है उसकी बात करें तो 90.52 परसेंट पे मेरिट अभी क्लोज हुआ है पहली लिस्ट के मुताबिक। अब सरकारी के अलावा अगर प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की बात करें तो वहाँ भी हर कॉलेज का अपना अपना मेरिट है और इवन प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए भी आपको ठीक ठाक कॉम्पिटिशन फेस करना पड़ता है। लेकिन अगर सीए की बात करें तो सीए में एडमिशन के लिए या इसकी क्लासेस ज्वाइन करने के लिए किसी किस्म का कोई entr टेस्ट रिक्वायर्ड नहीं होता। इसमें किसी किस्म का कोई मेरिट भी इवन नहीं होता, यानी आपके मिनिमम अगर इंटरमीडिएट में पचास फीसद नंबर हैं तो आप सिंपली सीए स्टार्ट कर सकते हो without any entry test, without any prerequisite या कोई इसके लिए कोई मेरिट वगैरह नहीं होता। जो स्टूडेंट किसी भी वक्त उसका माइंड बनता है कि भाई मैंने सीए स्टार्ट करना है तो वो जाकर मतलूबा जो इदारा है उसमें एडमिशन ले और सीए की क्लासेस स्टार्ट कर दे। फिर इसके अलावा ये भी कि MBBS के प्रोग्राम में तो सिर्फ एफएससी प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स ही एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन सीए एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें pre medical, pre engineering, ICS, ICom, FA किसी भी बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स दाखिला ले सकते हैं। इसमें कोई ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है। पचास फीसद मिनिमम नंबर रिक्वायर्ड होते हैं जो कि बड़े मीडियोकर नंबर हैं और कोई भी स्टूडेंट जो है वो आसानी से पचास फीसद नंबर लेकर सीए स्टार्ट कर सकता है। फिर इसके बाद तीसरा जो इसमें पॉइंट है वो ये कि MBBS और CA दोनों प्रोग्राम्स की अगर हम वैल्यू या स्कोप या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें तो MBBS का ऑब्वियसली अपनी जगह पर वैल्यू है, लेकिन इसमें भी काफ़ी हद तक सैचुरेशन हो चुकी है। हम पिछले काफ़ी अरसे से ये चीज़ देख रहे हैं कि एक लिमिटेड नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं और उसके मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है वो MBBS के ग्रेजुएट्स जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं और इसमें ठीक ठाक अब कॉम्पिटिशन है और काफ़ी बड़े बड़े मायानाज ऐसे कॉलेजेस हैं जहां से ग्रेजुएशन करने के बाद यानी MBBS का प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद भी स्टूडेंट जो हैं वो कोई अच्छी जॉब हासिल करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। यानी MBBS की डिग्री कंप्लीट करने के बाद कोई गारंटीड जॉब नहीं है, उसमें कंपटीशन है। हाँ, अगर आपकी लक हो, आपके पास स्किल्स हैं और आप मेहनत करते हैं तो आपको जॉब लग भी सकती है। प्लस ये कि इसमें मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ अपनी जगह पर होती हैं। लेकिन सीए की अगर बात करें तो सीए अगर किसी स्टूडेंट ने कंप्लीट कर लिया है तो काफ़ी हद तक उसकी गारंटीड जॉब ही होती है। यानी सीए एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें अनएम्प्लॉयमेंट रेशो ना होने के बराबर है और इसमें अगर आप ये डिग्री कंप्लीट कर लेने में कामयाब हो जाते हैं तो आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी है वो तकरीबन वन लाख प्लस से स्टार्ट होती है। सीए कंप्लीट करना एक चैलेंज होता है, लेकिन सीए अगर कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद जॉब हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं होती। तो इस तनाजुर में भी अगर देखा जाए कि अगर आप पाँच छः साल की कड़ी मेहनत करते हैं और एक डिग्री कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद ऑब्वियसली आपको एक अच्छी जॉब मिलनी चाहिए जो कि सीए के केस में आपको मिल रही है। लेकिन MBBS में अगेन जैसे कि आपको सिचुएशन का आइडिया है कि इसमें जॉब लेने के लिए आपको ठीक ठाक स्ट्रगल करनी पड़ती है, एफर्ट करनी पड़ती है। फिर इसके बाद चौथा और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ये कि क्या वजह है कि MBBS की तो बहुत ज़्यादा डिमांड है, बहुत ज़्यादा वैल्यू है और बहुत ज़्यादा ट्रेंड है और हज़ारों के हिसाब से स्टूडेंट जो है वो MBBS में एडमिशन लेने के लिए मारे मारे फिर रहे होते हैं, जबकि सीए में उतनी ज़्यादा इसको वैल्यू भी नहीं दी जा रही होती और इसका ट्रेंड नहीं है पाकिस्तान में। अब इसकी कुछ एक ऑब्वियस रीजंस हैं।
MBBS में तो ऑब्वियसली आपको टेस्ट देना पड़ता है, मेरिट पर पूरा उतरना पड़ता है, फिर ही आपका एडमिशन होता है। और MBBS में ज़ाहिर है जो लायक बच्चे होते हैं वही एडमिशन लेने में कामयाब होते हैं। अगर सरकारी मेडिकल कॉलेजेस की बात करें तो ज़ाहिर है जो क्रीम होगी वही इसमें एडमिशन लेती है। जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उसमें भी अब चूँकि कॉम्पिटिशन काफ़ी ज़्यादा हो गया हुआ है तो अगेन आपको मेरिट पर पूरा उतरना पड़ता है। लेकिन CA में चूंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपके पास अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट से मुराद ये है कि आपको कोई टेस्ट नहीं देना पड़ रहा, कोई किसी कंपटीशन से नहीं गुजरना पड़ रहा, कोई भी student at any moment CA का प्रोग्राम स्टार्ट कर सकता है। अब ये जो अवेलेबिलिटी है ना कि MBBS में दाखिला लेना इटसेल्फ कितना चैलेंजिंग हो गया हुआ है और CA जो है वो एनी टाइम अवेलेबल है, तो इससे भी एक वैल्यू जो है वो CA की कम हो रही है कि ये तो इसमें तो कोई भी स्टूडेंट जो है वो आसानी से दाखिला ले सकता है। फिर इसके अलावा होता ही है कि CA में चूंकि कोई भी स्टूडेंट जिसके कम से कम पचास फीसद नंबर हो इंटरमीडिएट में तो वो एडमिशन ले सकता है, अपनी क्लासेस स्टार्ट कर सकता है, CA की जो है वो प्रेपरेशन शुरू कर सकता है। तो इस वजह से होता यह है कि बाज़ ऐसे स्टूडेंट जो बिल्कुल मीडियोकर लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं, यानी उनके अगर इंटरमीडिएट में पचास फीसद, पचपन फीसद या साठ फीसद नंबर हैं और वो मेहनती तलबा नहीं है और वो सिर्फ देखा देखी या शौक शौक में CA स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन वहाँ जाकर जब उन्हें पता चलता है कि यार CA में आपको मेहनत करनी पड़ती है और इसमें भी ज़ाहिर है ऐसा नहीं है कि आप पूरा पूरा पढ़ें और चंद एक घंटे रोज़ाना पढ़ के तो आप आराम से CA कर लें, ऐसा नहीं होता, आपको मेहनत करनी पड़ती है। तो जब उनको मेहनत करनी पड़ती है, अपना सेक्रीफाइस करना पड़ता है अपनी एंटरटेनमेंट का, अपने आराम का, तो फिर वो दौड़ लगा देते हैं वहाँ से। और ये फिर जो, जो स्टूडेंट्स हैं ये CA में जब कामयाब नहीं होते तो फिर ये नेगेटिव फीडबैक देते हैं कि भाई CA ना करना, CA बहुत मुश्किल होता है। हालांकि CA वो आपके लिए मुश्किल था, बाकियों के लिए मुश्किल नहीं होगा। अब अगर एक स्टूडेंट के इंटरमीडिएट में पचास साठ फीसद नंबर हो तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि उसका क्या कैलिबर होगा। लेकिन जब ये स्टूडेंट CA में जाता है और वहां पर CA की रिक्वायरमेंट के मुताबिक उतनी एफर्ट पुट नहीं कर पाता, उतनी मेहनत नहीं कर पाता या उतनी दिलजोई के साथ जो है वो स्टडीज़ पर तवज्जो नहीं दे पाता, और इवेंचुअली जब वो CA में नाकामयाब हो जाता है या उसका CA जो है वो सही तरीके से क्वालिफाई नहीं हो पाता, तो इवेंचुअली फिर वो उसने अपनी गलती तो नहीं माननी, उसने तो कसूर डाल देना है CA के ऊपर कि जी ये डिग्री इतनी मुश्किल है जी और इसमें जानबूझकर जी पास नहीं करते और इसमें जो फेल कर देते हैं स्टूडेंट्स को। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होता है। जो बच्चे मेहनती हैं, जो अच्छा पढ़ने वाले हैं, और ख़ासतौर पर ये एफएससी प्री मेडिकल के बच्चों के अंदर तो ये आदत होती है कि वो मेहनती होते हैं, चूंकि उन्होंने एफएससी का फेज़ देखा होता है, एमडी कैट का फेज़ देखा होता है, वहां पर उन्हें मेहनत करने की आदत हुई होती है और ये जो मेहनत करने की आदत है ये इन्हें CA में कामयाब करवाती है। तो ये एक ओवरऑल सिनेरियो है कि चूंकि जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं वो CA में जाते हैं, मोस्टली उनमें से जो है वो कामयाब नहीं हो पाते, और उसकी वजह से फिर ये जो लोग हैं ये फिर इवेंचुअली एक नेगेटिव फीडबैक क्रिएट करते हैं कि भी CA मुश्किल है। हालांकि यही स्टूडेंट्स अगर MBBS में भी चले जाएंगे तो वहां जाकर भी जब ये MBBS क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो ये यही कहेंगे जी MBBS ना करना, ये बहुत मुश्किल होता है। लेकिन चूंकि मीडियोकर स्टूडेंट MBBS में आसानी से दाखिला नहीं ले सकता, वहां पर सिर्फ लायक बच्चे ही दाखिला लेते हैं, इसलिए MBBS से मुतल्लिक आपको इस तरह की बातें सुनने को नहीं मिल रही होती कि जी ये बहुत मुश्किल है या जिसमें जो है वो जानबूझकर फेल कर देते हैं। लेकिन CA में इस तरह का नेगेटिव फीडबैक है।
उसकी वजह मैंने आपको बता दी कि ये है थोड़ी फील्ड डिफिकल्ट, लेकिन इसमें चूंकि कोई भी स्टूडेंट पचास फीसद नंबरों के साथ दाखिला ले सकता है तो ये थोड़ा सा इस वजह से फ़र्क आ जाता है। लेकिन अगर कोई बच्चा लायक है, मेहनती है और वो एफर्ट पुट कर सकता है तो सीए उसके लिए हरगिज़ मुश्किल नहीं होगा, वो सीए क्वालिफाई कर लेगा। और मैंने अब तक जितने भी स्टूडेंट्स जिन्होंने सीए कंप्लीट किया हुआ है, जिनसे मैंने बात की है, तो वो इस बात को लेकर हैरान होते हैं कि सीए से मुतालिक इतना नेगेटिव फीडबैक मार्केट में क्यों स्प्रेड हुआ हुआ है, हालांकि ये इतना भी मुश्किल नहीं है। हाँ, इसमें आपको मेहनत ज़रूर करनी पड़ती है, लेकिन ये है कि आप मेहनत अगर करते हैं तो सीए आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो अब इस सारे सिनेरियो में अगर आप ओवरऑल एनालिसिस करें कि MBBS के कंपैरिजन में सीए की एक तो जो duration है ये पाँच से छः साल है, और अगर आप सीए कंप्लीट कर लेते हैं तो इसके बाद फर्दर इसमें कोई स्पेशलाइजेशन वगैरह या कोई इसके बाद डिग्री नहीं है। दूसरा ये कि इसमें विदाउट एनी entr टेस्ट आप एडमिशन ले सकते हैं और कम से कम पचास फीसद नंबर अगर आपके हैं इंटरमीडिएट में तो आप दाखिला ले सकते हैं, चाहे आप एफएससी प्री मेडिकल से हैं, pre engineering, ICS, ICom, FA, कोई भी स्टूडेंट जो है वो इसको स्टार्ट कर सकता है। प्लस ये कि जैसे ही आप सीए की डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो है वो मिनिमम वन लाख प्लस से जो है वो लगती है और काफ़ी हद तक इसमें गारंटीड जॉब होती है, जीरो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो क्लेम की जाती है। फिर ये कि सिर्फ सुनी सुनाई बातों की बिना पर और ऐसे स्टूडेंट्स का फीडबैक सुनकर सीए से मुतालिक जो है वो एक नेगेटिव फीडबैक क्रिएट हुआ हुआ है, जो स्टूडेंट जो है वो इतनी मेहनत करने के आदी नहीं होते हैं। अदरवाइज अगर देखा जाए तो सीए जो है ये MBBS के बराबर वैल्यू रखता है। सीए जो है ये MBBS से बाज़ अगर पॉइंट्स में अगर देखें तो MBBS से बेटर भी है। अगर आप सीए कर लेते हैं और इसमें अगर आप मेहनत करके डिग्री आपकी कंप्लीट हो जाती है तो ये आपके एक अच्छे प्रोफेशनल कैरियर का बाइस बन सकती है और अच्छा खासा जो है वो आप इसमें अपना एक रिवॉर्डिंग करियर बना सकते हैं। फिर इसके अलावा ये भी होता है कि सीए में अगर आप साढ़े तीन साल की आर्टिकलशिप नहीं करते और जो इसके मॉड्यूल्स हैं वो आप अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो उसे सीए इंटर कहते हैं, तकरीबन दो साल में कंप्लीट हो जाता है। तो समटाइम्स सीए इंटर की बुनियाद पर भी आपको अच्छी खासी जॉब्स मिल जाती हैं, लेकिन अगर आप आर्टिकलशिप कर लेते हैं साढ़े तीन साल की वो तो फिर दी बेस्ट है और उसके बाद फिर ये कि आपको बड़े लेवल की जॉब मिल सकती है। और सीए जो है ये चार्टर्ड अकाउंटेंसी की जितने भी प्रोग्राम्स हैं, ACCA वगैरह है या बाकी कुछ प्रोग्राम्स भी इस लाइन में आते हैं, तो इनमें पाकिस्तान का जो, जो सबसे ज़बरदस्त प्रोग्राम है, जो सबसे अच्छा top of the list program है, तो वो सीए ही है। तो ये है कि प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स को अपनी लाइन से थोड़ा बाहर निकलना पड़ता है, लेकिन ये है कि आप इसमें एडजस्ट हो जाते हैं। और ये जो मेडिकल के स्टूडेंट्स को एक फोबिया होता है ना कि जी पता, पता नहीं इसमें कितनी को मैथ होती है और बड़ा कोई हिसाब किताब करना पड़ता है, तो मेडिकल के स्टूडेंट जो है वो नहीं कर सकते, हमने तो मैथ नहीं पढ़ा होता। तो यकीन कीजिएगा कि इसमें आपका वो, वो एडवांस लेवल वाला जो एफएससी का मैथ है वो रिक्वायर्ड नहीं होता। आपने चूंकि मैट्रिक में तो मैथ पढ़ा हुआ है ना, तो उसी मैथमेटिक्स की बुनियाद पर आप सीए में अच्छा खासा जो है वो गुजारा चला लोगे, कोई इसमें मसले वाली बात नहीं है। और ये वो एफएससी लेवल की इसमें मैथ रिक्वायर्ड नहीं होती, जो बिजनेस में जिस किस्म का मैथ रिक्वायर्ड होता है तो वो जो है वो इसमें पढ़ाया जाता है। बाकी ये कि चूंकि एफएससी प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स अलाउड हैं कि वो सीए में दाखिला ले सकते हैं, which means कि इसमें कोई ऐसा सब्जेक्ट आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा जो कि प्री रिक्विजिट में शामिल हो और वो जी आपने पहले नहीं पढ़ा तो आपको बड़ी प्रॉब्लम होगी, ऐसा कुछ नहीं होता। एफएससी प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स आमतौर पर यह देखा जाता है कि बाकी स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में सीए में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। फिर इसके अलावा आपको बताते चलें कि सीए का जो प्रोग्राम है ये पाकिस्तान में किसी भी यूनिवर्सिटी वगैरह में ऑफर नहीं होता है, बल्कि सीए का जो जो कोचिंग है, जो इसकी तैयारी है, ये किसी भी इंस्टीट्यूट से होती है। यानी जैसे प्रोफेशनल्स अकेडमी ऑफ कॉमर्स है जो कि पाकिस्तान का नंबर वन इंस्टीट्यूट कंसिडर किया जाता है सीए की तैयारी के लिए। फिर इसके अलावा स्कैम्स वगैरह है, काफ़ी ज़्यादा इसमें इंस्टीट्यूशंस की तादाद है जो तैयारी करवाते हैं। लेकिन जो इसके एग्जाम्स होते हैं वो आई कैप की तरफ से होते हैं, ठीक है। आपने जिस तरह किसी entr टेस्ट की तैयारी करनी होती है ना किसी भी इंस्टीट्यूशन से, सिमिलरली सीए की आप तैयारी करते हैं मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन से जो कि इसकी कोचिंग ऑफर करते हैं, और इवेंचुअली आपने जो एग्जाम्स देने होते हैं वो आई कैप के थ्रू ही होते हैं और आई कैप ही आपको डिग्री जारी करता है। बाकी सीए से मुतल्लिक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की गई थी, और अगर आपका सीए का माइंड बन रहा हो और इससे रिलेटेड फर्दर इन्फॉर्मेशन आपने हासिल करनी हो तो इस वीडियो में सीए की तमाम तर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई थी। एक ऐसा स्टूडेंट जिसको सीए का बिल्कुल भी नहीं पता, तो इस वीडियो से उसको सीए के तमाम जो सब्जेक्ट्स हैं, मॉड्यूल्स वगैरह हैं और हर चीज़ की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो बाकी MBBS और CA का मुकम्मल कंपेरिजन आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर दिया है। अब आप लोग इसका पूरा एनालिसिस कर लें, अच्छे तरीके से सोच विचार कर लें, और अगर दिल मानता हुआ तो सीए जो है वो आप स्टार्ट कर दें, जो कि MBBS के मुकाबले में अच्छी खासी एक वैल्यूएबल डिग्री है। और इंशाल्लाह इसमें भी जब आप अपनी डिग्री कंप्लीट कर लेंगे तो MBBS के बराबर ही आपको जो है वो वैल्यू भी मिलेगी, आपका अच्छा एक प्रोफेशनल कैरियर होगा, और इंशाल्लाह आप लोग इस फैसले के ऊपर जो है वो अच्छा खासा सेटिस्फाइड भी होंगे कि आपने सीए को चूज़ किया है।